साब, साब कुछ दे दो ना, भूख लगिये साब, भूख लगिये साब, पर्स, साब आपका ही पर्स, ये किसका पर्स उठा के लिए यो, मेरा पर्स निया ये, पर साब आपका ही पर्स है, अरे दूर रहे के बात करो भिखारन, किपनी भजबू आ रही है तुमारे से, और मै कैसी बात कर रहे हैं, मैं था आपका पर्स दे ले आई हूँ, आपके जेब से के रहा साब अरे क्यों दिमाग खराब कर रही हो मेरा, मैंने बोला नहीं यह पर्स मेरा नहीं है इस पर्ची पी क्या लिखा है? बीक मागना अची बात नहीं है, इसमें कुछ पैसे रखे हैं, तो इस पैसो को किसी अच्छी जगा लगाना जिससे तुमारा फाइदा भी हो इस पर्ची पे ऐसा क्यों लिखा है, कि इन पैसो को मैं कहीं लगाऊंगी तो मुझे लाब होगा भाईया एक पैन का टिपा देना सब, सब पैन में लो सब, पैन लिवल सब अरे तुम, अच्छा लग रहा है तुम्हें मेहनत करता हूँ देखके वरना मैंने तो तुम्हें भीक मांगते वे देखा है वैसे भीक मांगना अच्छी बात भी नहीं है तुम्हें तो इस इंसान का धन्यवाद करना चाहिए जिसने तुम्हें इस काम पर लगाया चलो, बढ़ी है ये लो ऐसी मेहनत करते रो वो ठीक कह रहे है मुझे उस इंसान का शुक्रिया दा करना चाहिए जिसने मुझे भीक से हटा कर इस काम धंदे पर लगाया मुझे महनत करना सिखाया काश वो इंसान मुझे मिल जाए ये देखो ये हमारे पास और पी ये 200 रुपे का है ये 300 का लगा देंगे अब लोग इतो ठीक से लगा देंगे बिया ये वाला भी देख लेजिए ये भी बड़ा चाह विया हांजी सर क्या चाहिए आपको सर आप आपको मैंने कितने ढूढने की कोशिश की और आप आज मुझे ढूढने की कोशिश की लेकिन मैंने आपको पहचाना नहीं सर पहचाना नहीं याद कीजिए आपने जान भूज कर वो पर्स मेरे सामने गिराया था और मुझे इतना बड़ा मेहनत का फल सिखाया था आया याद? आप यहाँ पे? हाँ जी सर ये मेरी शोप है अगर आप उस दिन वो पर्स ना गिराते मुझे वो मेहनत का पाठ ना सिखाते ये चाता मुझे पसंद है कितने का ये? सर आप मुझे शर्मिंदा कर रहे है आपने मेरे लिए इतना कुछ किया है आपको ये चाता आप ऐसे ही लेकर जाएगे ये चाता मेरी तरफ से गिफ्ट सबचिए हरे नई नी मैं ऐसे फ्री में नहीं ले सकता सर आपने मेरे इतनी मदद किया है मेरे मुसीबत के टाइम पर मुझे इतना बड़ा पाट सिखाया है तो इतना तो मैं आपके लिए करी सकते हूं और ये अपनी ही दुकाना आते रहेगा ठीक है, थैंक्यू सो मच थैंक्यू तो एन वेल दन